तो हेलो दोस्तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं free fire top up problem के बारे में तो गाइस कई बार क्या होता है कि हम लोग अपने free fire game में top up करते हैं या फिर special airdrop खरीदते हैं तो हमारे सामने एक error आजाता है और उसमें लिखा हुआ होता है the item you requested is not available for purchase तो guys अगर आप भी अपने free fire game में top up करने चा रहे हो या फिर special addrop खरीद रहे हो और अगर आपके साथ भी ये वाला problem हो रहा है तो आज के इस वीडियो का पूरा end देख लेना क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि ये जो problem है ये आपके साथ क्यों हो रहा है और इस problem को आप लोग कैसे solve कर सकते हो तो चलो इस वीडियो को start करते हैं तो guys चलो अभी सबसे पहले मैं आपको ये बताता हूँ कि ये जो problem है या आपके साथ क्यों हो रहा है तो जब भी आप अपने free fire game में top up करते हो या फिर special addrop खरीद ते हो तो वो जो purchase है वो प्ले स्टोर से होता है मतलब कि जब भी आप top up करते हो तो वो आपका free fire game उसको प्ले स्टोर पे redirect कर देता है और आप उसके बाद जाके प्ले स्टोर से अपने समान को purchase करते हो और जो भी item है उसको आप वहाँ पे खरीदते हो लेकिन का इस अभी जैसा कि आपको पता ही और इसी वज़े से हमारे सामने यहाँ पर यह वाला error आजाता है तो यह तो बात हो गई कि यह वाला error आपके सामने क्यों आता है तो चलो अब मैं आपको बताता हूं कि इस problem को solve कैसे करना है तो इस problem को solve करने का हमारे पास बस एक ही तरीका है और वो है कि आपको free fire max game और free fire नहीं है तो इसे अगर आप लोग top up करना चाहते हो तो आप लोग simply से free fire max game अपने phone में install कर लो और उसके बाद आप लोग free fire max game में से top up भी कर पाओगे और सब कुछ कर पाओगे तो guys I hope अब आपको अच्छे से समझ आ गया होगा कि इस वाले problem को solve कैसे करना है तो अगर आपको इस वीडियो पसंद आई हो तो please इस वीडियो को like करके हमारी channel को subscribe कर लेना